प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए हिंदी का जीवन परिचय से संबंधित एक इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आ चुका हूं। और बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को सूरदास का जीवन परिचय बताने वाला हूं। दोस्तों, ये जो टॉपिक है बोर्ड के पेपर में हमेशा पांच नंबर में पूछा जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को सूरदास का जीवन परिचय बताऊंगा। साथ में दोस्तों, जीवन परिचय बोर्ड के पेपर में किस तरीके से लिखना है वो ही बताऊंगा। और इसी वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा कि बोर्ड परीक्षा में जीवन परिचय लिखते समय कौन कौन सी गलतियां ना करें। अगर आपको जीवन परिचय नहीं याद है तो ये मात्र आठ बातें याद रखना, आपको भी फुल में Full Marks मिल सकता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले ये जो आठ पॉइंट है मैं इस वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को सूरदास का जीवन परिचय फुल डिटेल्स में बताऊंगा। उसके बाद वो कौन कौन सी आठ बातें हैं जो कि आपको अगर जीवन परिचय नहीं भी याद है तो भी आप आसानी से हल कर सकते हो। तो इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देख लेना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि सूरदास का जीवन परिचय बोर्ड के पेपर में कैसे लिखोगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ब्लू या ब्लैक पेन से यहाँ पे हेडिंग लगाना है सूरदास, फिर यहाँ पे हेडिंग लगाएंगे ब्लैक पेन से जीवन परिचय, और इसमें लिखेंगे कि सूरदास जी का जन्म सन चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में आगरा मथुरा मार्ग पर स्थित रुनकता नामक ग्राम में हुआ था। तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे एक चीज नोटिस कर रहे हो कि जो हमने पहली लाइन बताया इसमें से दो तीन बातें क्लियर हो गई कि सूरदास का जन्म कब हुआ था और कहाँ पे हुआ था, ठीक है। तो कब हुआ था? तो चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? आगरा मथुरा मार्ग पर हुआ था, जो कि रुनकता नामक ग्राम में हुआ था, ठीक है। तो ये दो तीन बातें पहली लाइन से स्पष्ट हो जाती है, ठीक है। अगला हमारा यहाँ पे लाइन लिखेंगे कि कुछ विद्वान दिल्ली के निकट सिंह ग्राम को भी इनका जन्म स्थान मानते हैं, यानी कि इनके जन्म स्थान को लेकर के बहुत सारे वैज्ञानिकों में, विद्वानों में मतभेद है, ठीक है। आगे हम लिखेंगे कि सूरदास जी जन्मांध थे, इस विषय में भी विद्वानों में मतभेद है, यानी कि झंझट है, ठीक है। आगे लिखेंगे कि इन्होंने कृष्ण की बाल लीलाओं का, मानव स्वभाव का एवं प्रकृति का ऐसा सजीव वर्णन किया है जो आंखों से प्रत्यक्ष देखे बिना संभव नहीं है। माने कुछ विद्वान ऐसे मानते हैं कि भैया सूरदास जी थे वो जन्म से ही अंधे माने जाते थे, लेकिन ऐसा बोला जाता है कि इनकी जो, जो भी कविताएं हैं, लीलाएं हैं, ठीक है, इनका जो भी नेचर है, ठीक है, इनका जो भी वर्णन है, इस प्रकार से लिखा गया है ताकि वो कोई भी इंसान बिना किसी चीज को देख करके इतना कल्पना नहीं कर सकता है, ठीक है। आगे लिखेंगे कि इन्होंने स्वयं अपने आप को जन्मांध कहा है। सूरदास की रुचि बचपन से ही भगवत भक्ति के गायन में थी। ठीक है, इनसे भक्ति का एक पद सुनकर पुष्टि मार्ग के संस्थापक महाप्रभु वल्लभाचार्य ने इन्हें अपना शिष्य बना लिया और श्रीनाथ जी के मंदिर में कीर्तन का भार सौंप दिया। ठीक है, आगे लिखेंगे कि श्री वल्लभाचार्य के पुत्र विठलनाथ ने अष्टछाप नाम से आठ कृष्ण भक्त कवियों का जो संगठन किया था, सूरदास जी इसके सर्वश्रेष्ठ कवि थे। कभी कभी पूछा जाता था कि ठीक है कि बोर्ड के पेपर में यह भी क्वेश्चन आता है कि अष्ट अष्टछाप कवि के लेखक कौन है, तो सूरदास जी हो जाएंगे। ठीक है, वे गौ घाट पर रहकर जीवन पर्यंत कृष्ण की लीलाओं का वर्णन गायन करते रहे। सूरदास जी का मृत्यु जो था सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में पारसोली नामक ग्राम में हो गया। ठीक है, तो इतने सारे चीजों का डिटेल्स आपको बोर्ड के पेपर में लिखना होगा। ठीक है, आइए अब इनकी रचना का भी नाम पूछा जाता है, तो इसमें लिखेंगे कि सूरदास की अग्रलिखित तीन रचनाएं हैं। अब कौन कौन सी है? सूरसागर, सूरसरावली, साहित्य लहरी। ठीक है, इसी में लिखेंगे, कभी कभी इंटर वाले बच्चों का इससे पूछता है कि साहित्य में स्थान बताइए, इसमें लिखेंगे कि भक्त कवि सूरदास जी का स्थान हिंदी साहित्यकारों में सूर्य के समान ही है, इसलिए कहा गया है कि सूर सूर तुलसी शशि उड़ियन केशवदास, अब के कवि खगोत सम जह तह करत प्रकाश। ठीक है, अब बच्चों मैंने आप सभी को पूरा डिटेल में सूरदास का जीवन परिचय बता दो दिया, लेकिन वो कौन से आठ पॉइंट है जिन्हें अगर आप जान लेते हैं तो बोर्ड के पेपर में आप जीवन परिचय याद किए बिना भी लिख सकते हो। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बच्चों ये जो डायग्राम देख रहे हो इसी को आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, यहाँ पे लिखना होगा नाम, जन्मतिथि, जन्म स्थान, माता का नाम, पिता का नाम, शिक्षा, मृत्यु और रचनाएं। ठीक है, तो सबसे पहले ध्यान से समझो, अगर आपसे बोल देगा कि सूरदास का जीवन परिचय लिखिए तो सबसे पहले यहाँ पे कवि का नाम या लेखक का नाम यहाँ पे लिख देना है, याद कर लेना है, सूरदास जी हैं। ठीक है, इनका जो जन्म तिथि था कब है? चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में। कहाँ पे हुआ था? आगरा मथुरा मार्ग और रुनकता नामक ग्राम में हुआ था। तो जन्म स्थान इसमें लिख देंगे, रुनकता नामक ग्राम में लिख देंगे। ठीक है, इसके माता और पिता का नाम नहीं है, मतभेद है, ठीक है, पता नहीं है तो छोड़ देंगे। शिक्षा इनकी क्या हुई थी? ठीक है, मंदिर में मस्जिद में ये माने गुरु से इनकी शिक्षा प्राप्त हुई थी, तो थोड़ा सा शिक्षा के बारे में लिख देंगे। और अंत में यहाँ पे लिखेंगे मृत्यु, मृत्यु का डेट लिखेंगे और मृत्यु कहाँ पे हुई थी ये लिख देंगे। तो मृत्यु कब हुई थी? तो पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था और कहाँ पे हुआ था? पारसोली नामक ग्राम में हुआ था। ठीक है, इतने सारे बातों का डिटेल्स हम इसी सारे पन्ने में छोटे में लिख देंगे। और अंत में इनका फेमस फेमस रचना का नाम लिख देंगे, जैसे सूर सागर हो गया, सुर सरावली हो गया या साहित्य लहरी हो गया, ठीक है। तो इतने अगर आठ पॉइंट अगर आप किसी भी कवि का या लेखक का याद रखते हैं तो आप बोर्ड के पेपर में पूरा का पूरा नंबर पा जाएंगे, इसमें कोई संदेह की बात नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।